नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 10 मई, दिन बुधवार। आगे राजनीति से जुड़ी दिन भर की खबरों को विस्तार से जानने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। जातीय जनगणना को लेकर कोर्ट के फैसले पर जदयू प्रवक्ता ने कही ये बात। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने महागठबंधन की सरकार और नीतीश पर साधा निशाना। विपक्षी एकता को बड़ा झटका लगने का मिला संकेत। इस बीजेपी नेता ने ममता बनर्जी को बताया पीएम उम्मीदवार। कांग्रेस विधायक पर लगा हत्या की साजिश रचने का गंभीर आरोप। अब चलिए बढ़ते हैं प्रदेश और देश के राजनीतिक खबरों की ओर विस्तार से। जातीय जनगणना को लेकर कोर्ट के फैसले पर जदयू प्रवक्ता ने कही ये बात। बिहार सरकार द्वारा हाईकोर्ट में जातीय जनगणना को लेकर याचिका दायर की गई थी। सरकार के इस याचिका को हाईकोर्ट द्वारा खारिज कर दिया गया। हालांकि कोर्ट ने 9 मई को सरकार के आग्रह पर सुनवाई करने का विचार किया था, लेकिन बीते ही दिनों बिहार सरकार की यह याचिका भी खारिज कर दी गई। अब सरकार की इस याचिका पर 3 जुलाई को सुनवाई की जानी है। अब इन मामलों को लेकर जदयू के प्रवक्ता राहुल शर्मा का बयान सामने आया है, जहां उन्होंने कहा है कि डिटेल फैसले का हम लोग इंतजार कर रहे हैं। फैसला आने के बाद हम लोग मिलकर विचार करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे। कोर्ट से फैसला आ जाता है, उसके बाद कानून के विशेषज्ञों के साथ बातचीत की जाएगी। साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि सरकार इसके लिए प्रतिबद्ध है और जातीय जनगणना होगा। सरकार कानूनी विकल्प की तलाश में है। sarad pawar ने पीएम मोदी पर शपथ पत्र उल्लंघन के लगाया आरोप। sarad pawar ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, बीजेपी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर तंज कसा है। दरअसल शिवसेना के मुखपत्र सामना में छपी खबर के मुताबिक sarad pawar ने कहा है कि बीजेपी के समर्थन से एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री बने हैं और बीजेपी पर नागपुर का संस्कार है। नागपुर में आदेश देने की संस्कृति है, यहाँ सब कुछ आदेश पर चलता है, इसलिए वहां से जो आदेश आएगा वह बेचारे शिंदे को मानना ही पड़ता है। आगे उन्होंने कहा कि सत्ता और पैसे का उपयोग कर लोगों को फोड़ने और सत्ता पाने का बीजेपी का फॉर्मूला रहा है। किसान की बात करते हुए उन्होंने कहा कि राज्य में किसान संकट में है और मुख्यमंत्री कर्नाटक में चुनावी प्रचार कर रहे हैं। आगे उन्होंने कहा कि पीएम मोदी द्वारा बजरंग बली का नाम लेकर वोट मांगने पर उन्होंने कहा कि बतौर जनप्रतिनिधि शपथ लेने के बाद जाति धर्म के नाम पर वोट मांगना गलत है। पीएम मोदी ने कर्नाटक में बजरंग बली का नाम लेकर उस शपथ का उल्लंघन किया है। लोकसभा चुनाव को लेकर Prashant kishore का बयान आया सामने। चुनावी रणनीतिकार Prashant kishore ने अपनी पदयात्रा के दौरान लोकसभा चुनाव को लेकर बड़ा बयान दिया है। दरअसल उन्होंने कहा है कि अगले साल होने वाला लोकसभा चुनाव पूरी तरह से जनता पर निर्भर करेगा। अगर लोगों को लगेगा कि विकल्प की जरूरत है तो हम उसकी मदद करेंगे। वहीं बीते एमएलसी चुनाव की बात करते हुए उन्होंने कहा कि जैसे जैसे पिछले पांच जिलों में जब हम पदयात्रा कर रहे थे तो वहां एमएलसी का चुनाव था और लोगों ने तय किया कि अफाक अहमद अच्छे आदमी हैं, इनकी मदद करनी चाहिए। जन सुराज ने शिक्षक निर्वाचन के चुनाव में अफाक की मदद की और वो चुनाव जीत गए। वहीं नीतीश सरकार पर तंज कसते हुए उन्होंने कहा कि बिहार में दो उद्योग शुरू हो गए हैं, एक शराब माफिया के और दूसरे बालू माफिया के। शराब की यहाँ होम डिलीवरी हो रही है। आगे उन्होंने कहा कि आज से पाँच सात साल पहले ये दोनों माफिया इतने बड़े पैमाने पर नहीं थे जितने की आज हो गए हैं।
कांग्रेस विधायक पर लगा हत्या की साजिश रचने का गंभीर आरोप। राजद नेता ने कांग्रेस के विधायक विजेंद्र चौधरी पर हत्या की साजिश रचने का गंभीर आरोप लगाया है। इस मामले को लेकर उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के साथ साथ कई वरीय पुलिस अधिकारी को पत्र भी लिखा है और कार्रवाई करने की मांग की है। बता बता दें कि आरोप मुजफ्फरपुर नगर निगम क्षेत्र के वार्ड संख्या 20 के वार्ड पार्षद साहब युवा राजद के प्रदेश महासचिव संजय उर्फ संजू केजरीवाल के तरफ से लगाया है। बता दें कि नेता ने अपनी यह शिकायत डाक के माध्यम से नीतीश और तेजस्वी को भेजी है। अपने आवेदन में उन्होंने कहा है कि उनकी हत्या कभी भी कराई जा सकती है। आगे उन्होंने कहा कि उनकी हत्या की साजिश कांग्रेस विधायक विजेंद्र चौधरी द्वारा रचा जा रहा है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने महागठबंधन की सरकार और नीतीश पर साधा निशाना। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी अक्सर नीतीश कुमार और उनकी सरकार को घेरते नजर आते रहते हैं। अब एक बार फिर से उन्होंने महागठबंधन की सरकार और नीतीश कुमार को अपने निशाने पर लिया है। दरअसल बीहपुर के डाकबंगला मैदान में आयोजित अपने सम्मान समारोह को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि बीते तैंतीस वर्षों से राजद के बाद नीतीश कुमार सूबे की सत्ता में है। इन दोनों ने पूरे राज्य का बंटवारा करके रख दिया है। उन्होंने शराबबंदी और बिहार के विकास की चर्चा भी की और कहा कि अब बिहार में पूरी तरह से फेल है। सम्मान समारोह पर आयोजित इस समारोह के अवसर पर कई नेताओं ने प्रदेश अध्यक्ष को फूलों के माले और चांदी का मुकुट पहनाकर सम्मानित भी किया। देवेंद्र फडणवीस ने द केरला स्टोरी फिल्म को लेकर कही ये बात। जब से film the Kerala story release हुई है तब से यह विवादों के घेरे में रहा। राजनीतिक पार्टियां भी इसे अपना मुद्दा बनाने लगी। जहां कुछ राजनीतिक पार्टियों की तरफ से इस फिल्म पर रोक लगाने की मांग की जा रही थी, तो वहीं दूसरी तरफ फिल्म की सराहना करते हुए कुछ नेता इसे अपने अपने राज्यों में टैक्स फ्री करने की मांग कर रहे थे। अब इसी बीच इस फिल्म को लेकर महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस का बयान भी सामने आया है। दरअसल वे अपने सहयोगियों के साथ नागपुर के एक मॉल में इस फिल्म को देखने पहुंचे। फिल्म को देखने के बाद उन्होंने इस फिल्म पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि इस फिल्म के जरिए चौंकाने वाला सच सामने आया है। उन्होंने कहा कि ये सिर्फ फिल्म नहीं, लोगों को जागरूक करने का एक माध्यम है। धीरेन्द्र शास्त्री के आगमन को लेकर चल रहे बयानबाजी पर नीतीश तेजस्वी ने साधी चुप्पी। 15 मई को पटना से सटे नौबतपुर में पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के आयोजित कार्यक्रम में हनुमान चर्चा होने वाली है। उनके आगमन को लेकर राजनीतिक नेताओं के बीच खूब बयानबाजी भी देखने को मिल रही। हालांकि अपने इस राजनीतिक विरोध पर धीरेन्द्र शास्त्री का अब तक कोई बयान सामने नहीं आया है। उनका कहना है कि उन्हें राजनीति से कोई मतलब नहीं है, वे सब के हैं। लेकिन धीरेन्द्र शास्त्री के नाम पर उनका समर्थन करते हुए भाजपा महागठबंधन के दलों को हिंदू विरोधी बताकर राजनीति कर रही, तो वहीं दूसरी तरफ राजद के कई नेता का कहना है कि शास्त्री जैसे बाबाओं की जगह जेल में है। वहीं बाबा के विरोध में तेज प्रताप यादव ने भी धर्मनिरपेक्ष सेवक संघ के संगठन को भी तैयार कर लिया। हालांकि अब तक इस मामले पर नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव ने चुप्पी साध रखी है। संजय राउत ने बीजेपी को लेकर किए दावे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी पर राज्यसभा सांसद और शिवसेना ठाकरे गुट के नेता संजय राउत ने अपने ट्वीट के जरिए जोरदार हमला किया है। दरअसल अपने इस ट्वीट में उन्होंने यह दावा करते हुए कहा है कि कर्नाटक की जनता आज मतदान कर रही है। कर्नाटक चुनाव में प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने पसीना और पैसा खूब बहाया, लेकिन इस चुनाव में बीजेपी हारने जा रही है, जो दो के पहले शुभ संकेत है। वहीं अपने ट्वीट में उन्होंने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे पर निशाना साधते हुए कहा कि खुद को शिवसेना बताने वाले महाराष्ट्र के शासक ने महाराष्ट्र एकीकरण समिति को सीमावर्ती इलाकों में हारने की साजिश रची। खुद को शिवसेना बताने वाले महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ने एकीकरण समिति के उम्मीदवारों को हराने के लिए मंगलौर के रास्ते बेलगावी के लिए पेटियां भेजी। यह महाराष्ट्र के साथ विश्वासघात है, मराठी आदमी से निशाना बनाएगा। विपक्षी एकता को बड़ा झटका लगने का मिला संकेत। हाल में ही नीतीश कुमार ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक से विपक्षी एकता के संबंध में मुलाकात के लिए भुवनेश्वर पहुंचे थे। अब इस मुलाकात के बाद एक बड़ी खबर सामने आ रही है। दरअसल नवीन पटनायक ने विपक्षी एकता के मुहिम में दूरी बनाने के लिए संकेत नीतीश कुमार को दे दिए है। यह कयास इसलिए भी लगाई जा रही है क्योंकि नीतीश कुमार से मुलाकात के बाद जब नवीन पटनायक मीडिया से रूबरू हुए तब उन्होंने गठबंधन पर किसी प्रकार के चर्चा की बात नहीं की। नीतीश और पटनायक ने एक दूसरे को अपना पुराना मित्र बताते हुए कहा कि हम दोनों में अक्सर बातचीत होते रहती है। बता दें कि इससे पहले भी भाजपा और कांग्रेस से समान दूरी बनाकर ही बीजू जनता दल के नवीन पटनायक अपने नीतियों पर आगे बढ़ते रहे हैं। चुनावी घोषणा पत्र में बजरंग दल पर प्रतिबंध प्रस्ताव विवाद के बाद कांग्रेस नेता का मंदिर दौरा। आज कर्नाटक विधानसभा का चुनाव है। चुनाव में राजनीतिक दल के कई नेताओं ने धर्म को अपना मुद्दा बताया। अब इसी बीच यह खबर सामने आई कि कांग्रेस प्रदेश इकाई के अध्यक्ष डी के शिवकुमार आंजनेय मंदिरों का दौरा किया। उन्होंने श्रद्धालुओं के साथ बोम्मई हुबली में विजयनगर स्थित मंदिर में हनुमान चालीसा का पाठ किया। बता दें कि अपने चुनावी घोषणा पत्र में कांग्रेस ने बजरंग दल को प्रतिबंधित करने के प्रस्ताव भी रखे थे। इसके बाद काफी विवाद भी देखने को मिला था। राजनीतिक दल इस मामले को चुनावी मुद्दा भी बना रहे थे। अब इन विवादों के बीच कांग्रेस नेता का यह यात्रा राजनीतिक नजरिए से काफी अहम माना जा रहा है। बिहार में महागठबंधन पर बीजेपी का पोस्टर वॉर। पोस्टर वाली राजनीति अक्सर बिहार में देखने को मिलती रहती है। एक बार फिर से यह सिलसिला शुरू हो गया है, लेकिन इस बार यह पोस्टर राजनीति पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के बिहार आगमन को लेकर हो रही है। दरअसल बीजेपी कार्यालय के गेट पर धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर पोस्टर लगाए गए हैं। इस पोस्टर में धीरेन्द्र शास्त्री के साथ साथ प्रधानमंत्री मोदी और योगी आदित्यनाथ और बीजेपी सांसद सुशील कुमार मोदी की तस्वीरें भी देखने को मिल रही है। इस पोस्टर में महागठबंधन पर हमला करते हुए लिखा गया है कि पाप से बिहार की धरती फटी, अधर्म से आसमान, अत्याचार से कापी इंसानियत, राज कर रहे हैवान, जिनकी होगी ताकत अपूर्व, जिनका होगा निशाना अभेद, वो करेंगे इनका सर्वनाश। आगे धीरेन्द्र शास्त्री के बिहार आगमन को लेकर लिखा गया है स्वागत बा। बता दें कि पटना से सटे नौबतपुर में तेरह से सत्रह मई तक हनुमत कथा का आयोजन पंडित धीरेन्द्र शास्त्री द्वारा किया जाना है। इस बीजेपी नेता ने ममता बनर्जी को बताया पीएम उम्मीदवार। आगामी लोकसभा चुनाव में विपक्षी एकजुटता को लेकर मुहिम काफी तेज है। अब इसी बीच ममता बनर्जी को लेकर बीजेपी के नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने बड़ा बयान दे दिया है। दरअसल फिक्की के कोलकाता में हो रहे सेशन के दौरान उन्होंने ममता बनर्जी को प्रधानमंत्री उम्मीदवार का चेहरा बताते हुए कहा कि बनर्जी को प्रधानमंत्री होना चाहिए, उनमें बहुत हिम्मत है। आप देखिए कि उन्होंने कम्युनिस्टों से कैसे लड़ाई लड़ी। न्यूज एजेंसी पीटीआई के मुताबिक उन्होंने यह भी कहा कि टीएमसी चीफ ममता बनर्जी को ब्लैकमेल नहीं किया जा सकता। देश को ऐसे विपक्ष की जरूरत है जिसको ब्लैकमेल नहीं किया जा सके।
केजरीवाल और राहुल गांधी के खिलाफ दायर हुई एक और याचिका, लगे ये आरोप। दिल्ली हाईकोर्ट में एक जनहित याचिका कांग्रेस नेता राहुल गांधी और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को लेकर दाखिल हुई है। याचिका में आरोप लगाते हुए कहा गया है कि नेताओं ने केंद्र सरकार के तरफ से पाँच दस उद्योगपतियों के आठ लाख करोड़ रुपए के कर्ज माफ करने के संबंध में झूठे और भ्रामक बयान दिए। इस याचिका में दो मीडिया संगठनों के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया प्लेटफॉर्मों से इनके कथित झूठे एवं भ्रामक बयानों को हटाने का निर्देश दिए जाने की मांग की गई है। याचिका में यह मांग भी की गई है कि सीबीआई से शिकायत दर्ज कराने और मामले की छानबीन करने के लिए निर्देश दिए जाए। साथ ही अनुरोध भी किया गया कि इन भ्रामक और झूठे बयानों के लिए दोनों नेताओं पर मुकदमा चलाने का निर्देश भी दिया जाए, क्योंकि यह बयान भारत की छवि और विश्वसनीयता को नुकसान पहुंचाने के इरादे से किए गए थे। धर्म विशेष को लेकर बीजेपी नेता ने दिया विवादित बयान। अक्सर राजनीतिक दलों या नेताओं द्वारा किसी न किसी मुद्दे को लेकर विवादित बयान सामने आते रहता है। अब इसी कड़ी में एक बार फिर से बीजेपी नेता और केंद्रीय कानून और न्याय राज्य मंत्री सत्यपाल सिंह बघेल के तरफ से विवादित बयान देखने को मिला है। दरअसल उन्होंने मुस्लिम समुदाय की बात करते हुए कहा है कि देश में सहिष्णु मुसलमानों को उंगलियों पर गिना जा सकता है। आगे उन्होंने कहा कि ऐसे लोग उपराष्ट्रपति, राज्यपाल या फिर कुलपति बनने के लिए सहिष्णु होने का मुखौटा पहन लेते हैं, लेकिन ऐसे तथाकथित बुद्धिजीवियों का असली चेहरा तब सामने आता है जब उनका कार्यकाल खत्म हो जाता है। बता दें कि बघेल ने यह बयान आरएसएस से जुड़ी विंग इंद्रप्रस्थ विश्व संवाद केंद्र के तरफ से आयोजित देवऋषि नारद पत्रकार समारोह के दौरान दिया। बीजेपी सांसद साक्षी महाराज ने अखिलेश यादव को कह दी ये बात। उत्तर प्रदेश में दूसरे चरण में होने वाले नगर निकाय चुनाव को लेकर काफी प्रचार प्रसार देखने को मिल रहा है। हर दल एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप कर रहे थे। इसी बीच बीजेपी सांसद साक्षी महाराज ने सपा, बसपा और कांग्रेस को अपने निशाने पर लेते हुए अखिलेश यादव को लेकर बड़ा बयान दिया है। दरअसल उन्होंने कहा है कि बीजेपी का चुनाव जनता लड़ रही है। इस नगर निकाय चुनाव में सपा और कांग्रेस कहीं लड़ाई में नहीं है। मेरे संबंध कई बड़े बड़े जगहों पर है। सपा के कई नेताओं ने हमें बधाई दी कि हम तो लड़ाई में ही नहीं है। आगे उन्होंने बीजेपी को लेकर कहा कि बीजेपी बम्पर तरीके से चुनाव लड़ रही है और सभी पंचायत और नगर पालिका में हम जीत रहे हैं। आगे उन्होंने कहा कि नया भारत है, अगर एक भी तमचा दिखे तो अखिलेश यादव जी वहां बुलडोजर हम भेज देंगे। पहले जो चाहे तमचा लगाकर घूमता था, गाली दे रहा था, लेकिन तमचा अब गायब हो गया है। अब गांव के लोग हेलीकॉप्टर से उड़े, उन्हें क्या परेशानी हो रही है। विकास की बात करते हुए उन्होंने कहा कि विकास इतना हुआ है, अच्छी बात है। फिलहाल आज की राजनीतिक जुड़ी खबरों में इतना ही। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन व्यूवर्स द्वारा हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया गया है उनके नाम है मोहम्मद सकीर हुसैन, अंशुप्रिया, दयाशंकर प्रसाद, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, रविशंकर, सुरेश ओरम, पी के पासवान, अनवर करीम खान, सनी कुमार। चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, किसी धर्म को लेकर राजनीतिक दलों या नेताओं द्वारा चुनावी मुद्दे बनाए जाते हैं, इस पर आपकी क्या राय है? आपका जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।